Hello students and welcome to the channel the HH Classes. अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे चैनल के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो हमने यूनिट वन क्लास सिक्स का सिविक्स का कंप्लीट कर लिया है, जिसमें चैप्टर वन था जो कि था अंडरस्टैंडिंग डाइवर्सिटी। फिर उसी से रिलेटेड चैप्टर था chapter two diversity and discrimination, वो दोनों हमने कर लिए हैं। अब हम आ गए हैं चैप्टर थ्री पे और ये यूनिट टू का पहला चैप्टर है जो कि है गवर्नमेंट। अब इसमें आज हमने दो चीज़ें पढ़नी है। ये वाला चैप्टर हम दो वीडियोस में कंप्लीट कर लेंगे क्योंकि ये बहुत छोटा चैप्टर है। तो इसमें आज हम दो ही चीज़ें पढ़ेंगे। पहली बात तो इसकी इंट्रोडक्शन की गवर्नमेंट होती क्या है, उसकी डेफिनेशन, तो ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे और एक साथ में हम पढ़ेंगे कि गवर्नमेंट के डिफरेंट लेवल्स क्या है, लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। तो यही दो टॉपिक्स हमने आज पढ़ने हैं। तो बिना टाइम को वेस्ट किए चैप्टर को बिल्कुल शुरू करते हैं। तो स्टूडेंट्स, आपने बहुत बार ये वर्ड गवर्नमेंट बहुत बहुत बार सुना होगा अपने घर पर भी और बाहर भी और बहुत सारे लोगों से भी, और आपने न्यूज़ में भी हर जगह ये सुन लेते हैं आप गवर्नमेंट। तो इस चैप्टर में आपको ये पता लगेगा कि ये गवर्नमेंट होती क्या है और इसका हमारी लाइफ्स में क्या रोल ये प्ले करती है ये हमारी लाइफ्स में, और वो गवर्नमेंट्स का काम क्या होता है, वो कैसे ये डिसाइड करती हैं कि उन्हें क्या करना है। और बहुत सारी जो अलग अलग टाइप की गवर्नमेंट्स है, जैसे मोनार्कीज़ है, डेमोक्रेसीज़ हैं, इन सब के आपको मीनिंग पता लगेंगे, आपको डिफरेंसेस पता लगेंगे। डायआर्की है, मोनार्की है, डिक्टेटरशिप है, डेमोक्रेसी है, ये सारी चीज़ें आपको पता लगेंगी इस चैप्टर में। तो इस चैप्टर को हम शुरू करते हैं। अब यहाँ पर कुछ कोटेशंस दी हुई हैं। Government sought to protect rights of unorganised workers, जो अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर, ये सारे उनके फंक्शंस टाइप ही दिए हुए हैं। Detailed plan to tackle flood soon says government, government fixes price price of onion says no shortage in market, Supreme Court can have five more जजेस, government, government for revamping coal and power sector, over fifteen thousand villages declared scarcity hit by government. तो ये सारे एक जो कोटेशंस थे। अब हम चलते हैं सही बिल्कुल सीधे चैप्टर की ओर।
हर कंट्री को एक गवर्नमेंट चाहिए होती है डिसीजन लेने के लिए और अपने काम को करने के लिए। अब ये क्यों चाहिए होती है, हम मैं आपको एक बात बिल्कुल स्पष्ट रूप से बता देता हूँ। देखिए, हम अपने देश की ही बात करते हैं। हमारा देश 135 से लेकर के 140 करोड़ लोगों की जनसंख्या का देश है। तो यहाँ पर किसी पूरे देश को चलाने के लिए कुछ डिसीजन लेने होंगे हमें। अब उन डिसीजंस को लेने के लिए अगर हम 140 करोड़ लोगों को रोज़ कहें कि आपको हम अपना एक वोट देना है, अपना एक डिबेट में आना है मीटिंग में, तो उसमें बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। सबसे पहली बात तो कि ये इतने लार्ज स्केल पर हम मीटिंग कर ही नहीं सकते हैं। दूसरी बात, लोगों का इतना इंटरेस्ट भी नहीं होता है। और तीसरी बात, उनको इतनी नॉलेज भी नहीं होती है कि वो हर एक डिसीजन में अपना पार्टिसिपेशन दे सके। तो इसलिए हम क्या करते हैं, कुछ ऐसे लोगों को अप चुन देते हैं कि सबकी तरफ से वो खड़े होएंगे और वो हमारी तरफ से डिबेट भी करेंगे, मीटिंग में भी जाएंगे, सारा काम भी करेंगे और डिसीजन भी लेंगे। तो ये सारे डिसीजन कैसे हो सकते हैं कि रोड्स कब बनानी है, कहाँ बनानी है, स्कूल कहाँ बनाने हैं, या फिर जो प्याज का प्राइस है उसको कैसे कम करना है जब वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो जाए, या फिर इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई कैसे बढ़ानी है। और गवर्नमेंट बहुत सारे सोशल इश्यूज़ पे भी एक्शन लेती है, जैसे कि उसने बहुत सारी प्रोग्राम्स बनाए हैं गवर्नमेंट ने पुअर की पुअर को हेल्प करने के लिए, गरीबों की मदद करने के लिए। तो ये बहुत सारे अलग अलग चीज़ें करती है, इम्पोर्टेंट थिंग्स करती है, जैसे कि पोस्टल को रन करना या रेलवे सर्विसेज को रन करने जैसा। तो गवर्नमेंट की और क्या जॉब होती है कि वो अपनी कंट्री की बाउंड्रीज़ को भी प्रोटेक्ट करके रखती है और पीसफुल रिलेशन बना के रखती है दूसरी कंट्रीज़ के साथ। जैसे कि हमारे जो बॉर्डर पे कंट्रीज़ है, Afghanistan, China, Pakistan and Myanmar, Nepal, तो इन सब के साथ जब भी कोई डिस्प्यूट होता है तो पीसफुली इसको रिजॉल्व किया जाता है। यही सारे पीसफुल रिलेशंस बन जाते हैं और यही चीज़ें रिस्पॉन्सिबल होती हैं ये इंश्योर करने के लिए कि इसके सारे सिटीजन्स के पास बिल्कुल अच्छी अच्छी चीज़ें हों खाने के लिए और पूरा भरपूर खाना मिले उन्हें और उनके पास अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ हों। जैसे कि इस समय में तो आप देख ही रहे हैं कितना हेल्थ के ऊपर ध्यान दिया जा रहा है। तो जब नेचुरल डिज़ास्टर्स आते हैं, जैसे कि सुनामी आ जाती है या अर्थक्वेक आता है, तो ये सिर्फ एक गवर्नमेंट का काम ही होता है जब उन्हें ऑर्गेनाइज्ड वे से लोगों को बचाना होता है जो अफेक्टेड पीपल होते हैं। जैसे कि इस टाइम पर बाढ़ आई हुई है बिहार में, वहाँ पर 81 या 82 लाख से भी ज़्यादा लोग उससे प्रभावित हैं। बिहार, असम सब जगह आई थी। अब असम में तो कम हो गई है। अभी जिस समय मैं वीडियो को बना रहा हूँ उस समय की बात कर रहा हूँ ये मैं, शायद जब आप देखें तो तब वो ऐसा ना हो, लेकिन अभी मैं इस समय जब ये वीडियो बना रहा हूँ तब तो बाढ़ आई हुई है। मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूँ कि ये गवर्नमेंट का काम होता है, वो एनडीआरएफ की टीमें भेजती हैं, वहाँ पर बचाव दल को भेजा जाता है लोगों को प्रोटेक्ट करने के लिए, उनकी सहायता करने के लिए और उनको सेफ़ जगह पर पहुँचाने के लिए। वहाँ पर खाना प्रोवाइड किया जाता है और भी, और अगर कहीं पर कोई डिस्प्यूट हो जाता है या फिर कोई क्राइम कर देता है तो फिर लोग कोर्ट में भी जाते हैं। कोर्ट भी गवर्नमेंट का ही पार्ट होता है। ये सारी चीज़ें आप डिटेल में बाद में पढ़ेंगे, अभी एकदम सारा डिटेल में पढ़ लेंगे तो बहुत ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन हो जाएगी। अभी आपको सिर्फ बेसिक पढ़ना है सेवेंथ क्लास के हिसाब से। आ, शायद आप अब सोच रहे होंगे कि गवर्नमेंट ये सारा कुछ मैनेज कैसे करती है और ये सारा गवर्नमेंट को करने के लिए नेसेसरी उनके लिए क्यों है, ये ज़रूरी ज़रूरत ही क्या है उनको ऐसा करने की। जब ह्यूमन बीइंग्स हैं वो जी ज़िंदा हैं, जी रहे हैं और वो आपस में इकट्ठे मिल कर के काम करते हैं, तो एक ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जो डिसीजन बनाए उनके लिए। जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि 140 करोड़ लोग हैं, वो इकट्ठे नहीं कर सकते, डिसीजन नहीं बना सकते, इसलिए उनके उनको एक ऐसे लोग चाहिए, एक ऑर्गेनाइजेशन चाहिए जो उनके लिए रूल्स बनाए, डिसीजंस ले और कंट्री को पीसफुली चलाए। तो कुछ ऐसे रूल्स बनने चाहिए जो सब पे अप्लाई किए जाएं। फॉर एग्जांपल यहाँ पर दिया हुआ है कि कंट्री के रिसोर्सेज को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है उसकी टेरिटरी को प्रोटेक्ट करने के लिए, ताकि उसके जो है सिटीजन्स हैं वो सिक्योर फील करें और सेफ फील करें। तो गवर्नमेंट से कैसे करती है, अपने लोगों के बिहाफ पर वो खड़ी होकर ऐसे लीडरशिप करती हैं, डिसीजंस लेती हैं और ये सारी आ, इन सारे रूल्स को और डिसीजंस को इम्प्लीमेंट भी करती हैं। तो अब हम देखते हैं कि लेवल्स क्या होते हैं गवर्नमेंट के। हमने देख लिया कि गवर्नमेंट क्या होता है। गवर्नमेंट एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होती है जो सभी आ, सभी के लिए रूल्स और डिसीजंस लेती है और उनको इम्प्लीमेंट करती है। अब चलते हैं लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट की ओर। तो अब आपको ये पता लग गया कि गवर्नमेंट सभी चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल है, बहुत सारी चीज़ों के लिए। तो अब ये कैसे करती है, अब हम इसके बारे में देख लेते हैं। अब जो गवर्नमेंट है वो बहुत सारे लेवल्स पे वर्क करती है, जैसे कि लोकल लेवल, जो फिर स्टेट लेवल और फिर नेशनल लेवल। लोकल लेवल का मतलब क्या है कि जैसे किसी गाँव में या फिर टाउन में या लोकेलिटी में, जैसे कि अब मैं जिस जगह पर रहता हूँ करनाल, वहाँ पर अगर कोई म्यूनसिपैलिटी है, म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, तो उसे कहेंगे हम लोकल गवर्नमेंट जो अर्बन में आ गए। और अगर आप विलेज की बात करें तो विलेज में जैसे पंचायत होती है, सरपंच होता है एक, और पाँच लोग होते हैं, पंच होती है उसमें, तो आ, उसे भी लोकल गवर्नमेंट कहा जाता है। जैसे ज़िला परिषद, ये सारी चीज़ें आपने पढ़ी हैं। और मैं एक और आपसे माफ़ी चाहूँगा, मैंने थोड़ा ऊपर बोल दिया था कि सेवेंथ क्लास के हिसाब से, लेकिन आप सिक्स्थ क्लास के हिसाब से आपको मैं पढ़ा रहा हूँ। मेरे मुँह से गलती से निकल गया था क्योंकि मैं सिक्स से टेंथ तक के सबके ही वीडियोस को बनाऊँगा, तो इसलिए और बनाता रहता हूँ, इसलिए ऐसा होता है। और स्टेट लेवल का क्या मतलब है कि जो पूरी स्टेट, जैसे कि हरियाणा हो गया, आसाम हो गया, पंजाब हो गया, ये पूरी स्टेट के ऊपर जब होता है रूल तो उसे कह देते हैं स्टेट गवर्नमेंट। तो और नेशनल लेवल पे तो पूरी कंट्री के ऊपर ही हो गया, जैसे कि आपको पता ही है प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी। तो इस बुक के में हम बाद में भी इसके बारे में चर्चा करेंगे, इसके बारे में रीड करेंगे कि कैसे लोकल गवर्नमेंट अपना फंक्शन करती है। और जब आगे आप बड़ी क्लासेस में जाएँगे, सेवेंथ एट्थ में जाएँगे, और फिर आप उनके बारे में और भी ज़्यादा डिटेल में पढ़ पाएँगे। अभी आपको सिर्फ बेसिक, बहुत ही बेसिक चीज़ें पढ़नी है। ये अब यहाँ पर एक पॉलिटिकल मैप दिया हुआ है इंडिया का, जिसमें सारी स्टेट्स और कैपिटल्स को बताया हुआ है। अब यहाँ पर एक आपको पता होना चाहिए कि हमारे देश में ट्वेंटी एट स्टेट्स हैं और एट यूनियन टेरिटरीज़ हैं। ये बिल्कुल लेटेस्ट ट्वेंटी ट्वेंटी का मैं डाटा आपको बता रहा हूँ कि क्योंकि आर्टिकल थ्री सेवेंटी के अबॉलिश करने के बाद लद्दाख और जम्मू एंड कश्मीर को दोनों को यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। और जो दादरा और नगर हवेली थी और दमन एंड दीव, पहले ये दो अलग अलग वो थी यूनियन टेरिटरीज, लेकिन अब ये एक ही मर्ज होकर के एक ही हो गई हैं, इसलिए ट्वेंटी एट स्टेट्स हो गई हैं और एट यूनियन टेरिटरीज हैं। फिर एक और ये मैप दिया हुआ है, यहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स है। इसको तो बहुत, ये बिल्कुल एक बहुत कम्प्लेक्स हो जाता है, इसलिए आपको पढ़ने की ये ज़रूरत नहीं है। अब अगले वीडियो में हम इस चैप्टर को ख़त्म कर देंगे, जो कि होएगा लॉज एंड गवर्नमेंट, एक ये टॉपिक हो जाएगा, और टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट, बस फिर और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट्स, ये छोटे छोटे दो तीन टॉपिक्स हैं, तीन टॉपिक्स हैं, और उसके बाद हमारा चैप्टर हो जाएगा फिनिश।
This is the end of the video. Thank you, goodbye, and please subscribe my channel.